तो फ्रेंड्स, अभी तक हमने बहुत सारी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करा है Tally ERP 9 में, जिनमें से कुछ एंट्रीज जीएसटी के बेस पर थी और कुछ एंट्रीज जीएसटी के बिना थी। यानी कि हमने सिर्फ accounting को ही मेंटेन किया है Tally ERP9 में, हमने इन्वेंट्री को इन्वॉल्व नहीं किया था। तो आपकी स्क्रीन में जो भी एंट्रीज आ रही हैं, जितनी भी एंट्रीज आ रही हैं, इन सभी को हम रिकॉर्ड कर चुके हैं पिछले वाली वीडियोस में। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो वो वाली वीडियो ज़रूर देखें, एक अलग ही मैंने playlist बना के रखी है। तो आज की इस वीडियो में हम इन्वेंट्री के फीचर्स को सेट करेंगे और उनसे संबंधित कुछ ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे Tally ERP9 में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो इन्वेंट्री के फीचर्स को सेट करने के लिए हम जाएंगे F11 features में। तो यहाँ पे कॉर्नर पे देखिए F11 feature के लिए दे रखा है, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए या प्रेस करें F11। तो यहाँ पे कंपनी फीचर ओपन होंगे, तो हम फर्स्ट को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे लिखा है मेंटेन accounts only, जिसको हमने पहले से येस रखा है। इसका मतलब है कि हमें सिर्फ accounts ही मेंटेन करने हैं, मगर हमें अब इन्वेंट्री भी चाहिए, तो इसको हम नो कर देते हैं। तो इन्वेंट्री को ऑन करने के लिए आपको सिर्फ इसी को नो करना है, इन्वेंट्री आपकी खुद ब खुद चालू हो जाएगी। बाकी आपने किसी फीचर को नहीं छेड़ना। वैसे तो इसमें बहुत सारे फीचर हैं, उसको हम धीरे धीरे करते चलेंगे, क्योंकि हम एकदम से नहीं सीखेंगे। अगर हम एक ही दम से सीखेंगे तो हम पीछे वाला बोलते जाएंगे और नया सीखते जाएंगे। तो हम धीरे धीरे सारे काम करते चलेंगे। तो मेंटेन accounts only को आप नो करेंगे एंड इसको सेव करेंगे, कंट्रोल प्लस ए प्रेस करें सेव करने के लिए। तो हम बैक जाएंगे गेटवे ऑफ Tally में। तो यहाँ पे देखिए गेटवे ऑफ Tally में inventory info and inventory voucher आ चुका है। तो ये नए है हमारे लिए। तो जब भी हम इन्वेंट्री के साथ वोचर को रिकॉर्ड करते हैं तो पहले मैं आपको बता ही देता हूँ कि किस तरह का वोचर शो होगा आपके सामने। तो हम जैसे कि सेल करते थे तो F8 sale open करके देख लेते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार का वोचर ओपन होगा आपके सामने। फर्स्ट है रेफरेंस नंबर, दूसरा है party account name and sale का ledger सेलेक्ट करेंगे, और नीचे है नेम्स ऑफ आइटम। यहाँ पे हम उनका नाम लिखेंगे जिनको हम बेच रहे हैं, यानी कि जो जो हमारे पास अवेलेबल है। और दूसरी तरफ आप देखिए क्वांटिटी दे रखा है, रेट है एंड अमाउंट। तो क्वांटिटी कि हम जितना सामान बेच रहे हैं, एक पीस है, दो पीस है, दस पीस, पंद्रह, बीस, जितने भी पीस हैं उनको हम बेच रहे हैं, उसको हम यहाँ पे लिखेंगे। और रेट हम लिखेंगे पर पीस का, कि जैसे एक पीस सौ रुपये का है तो दस पीस जो है वो कितने के हो जाएंगे। तो चलिए इसको हम पहले सेट कर लेते हैं। बैक जाएंगे गेटवे ऑफ Tally में। तो सबसे पहले इन्वेंट्री के साथ आपको ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए आपको इन्वेंट्री इन्फो ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए दे रखा है stock groups, stock items and unit of measure. Stock groups, सबसे पहले हम स्टॉक ग्रुप्स का मतलब समझते हैं कि हम इसे बनाते क्यों हैं।
तो मान लीजिए आप हमारी कोई बहुत बड़ी शॉप है, मान लीजिए, मानने में क्या है, वैसे है तो है नहीं, तो फिर भी मान लीजिए कि हमारी बहुत बड़ी शॉप है और उसमें हम इलेक्ट्रॉनिक का सामान भी बेचते हैं, फर्नीचर का सामान भी बेचते हैं और कोई भी बहुत सारे सामान बेचते हैं। तो हमें जब हम इन्वेंट्री को कंट्रोल करेंगे तो हमारे लिए बहुत मुश्किल होगी उसको इकट्ठा देखने में कि हमारे पास कितना सामान बचा है और कितना नहीं है। तो उसके लिए हम ग्रुप्स बना के रखते हैं कि हमारे पास ये ये सामान पड़ा हुआ है। तो जैसा कि मैं आपको बना के बता देता हूँ। तो फर्स्ट है स्टॉक ग्रुप्स, इसको हम ओपन करेंगे एंड फर्स्ट है क्रिएट। तो नेम, जैसे कि हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक का सामान है तो हम लिख लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इसको हम रखेंगे अंडर प्राइमरी क्योंकि ये मेन है, इसके अंदर ही सारा सामान आता है। जैसे कोई भी एसी वगैरह हो, कंप्यूटर्स हों, लैपटॉप्स हों, तो इसके अंडर ही आते हैं। तो इसको हम प्राइमरी अकाउंट रखते हैं, तो इसको हम सेव कर लेते हैं कंट्रोल प्लस ए। दूसरा हम बनाएंगे फर्नीचर का, यानी कि लकड़ी का सामान जो होता है, तो उसके लिए हम अलग बनाएंगे, जिसको हम लिखेंगे फर्नीचर। इसको भी हम अंडर प्राइमरी लिखेंगे, कंट्रोल प्लस ए प्रेस करें। और अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक के अंदर भी कोई ग्रुप बनाना है, जैसे कि कंप्यूटर्स, जिसको हम रखेंगे अंडर इलेक्ट्रॉनिक्स, क्योंकि हमने पहले से ये ग्रुप बना के रखा है, कंप्यूटर जो है वो हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर आता है, तो इसको हम सेव कर लेते हैं। तो ये ये जो आगे वाले फीचर्स हैं, यानी कि should quantities of item be added, set alter GST detail, ये बात की बातें हैं। तो हम फिलहाल अभी बेसिक कर रहे हैं, हम सीख रहे हैं, हमारा फर्स्ट लेक्चर है इन्वेंट्री का, तो इसको हमने नहीं छेड़ना, क्योंकि इसको आप छेड़ोगे आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी। तो आप पहले धीरे धीरे सीखिए, इसको छेड़ने की जरूरत नहीं है। And control plus A press करें सेव करने के लिए। तो एक हमने मेन ग्रुप बनाया है इलेक्ट्रॉनिक्स का और दूसरा बनाया है फर्नीचर का। इलेक्ट्रॉनिक का सब ग्रुप हमने बनाया है कंप्यूटर। तो हम बैक जाएंगे, तो देखिए हमने दो ग्रुप्स बना के रखे हैं और एक सब ग्रुप बनाया है, यानी कि हमारे पास फर्नीचर का सामान भी है और इलेक्ट्रॉनिक का सामान भी है। नेक्स्ट है स्टॉक आइटम। तो स्टॉक आइटम बनाने से पहले हम यूनिट ऑफ मेजर बना लेते हैं, तो इसको हम ओपन करते हैं। नेक्स्ट है क्रिएट। तो सिंबल, तो सिंबल का मतलब है कि हमारा जो आइटम है, यानी कि हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो नंबर्स में होते हैं, पीसेस में होते हैं, किलोग्राम में होते हैं। तो ये तो जाहिर सी बात है कि जो भी लैपटॉप्स होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स की आइटम्स होती हैं, वो नंबर्स में होती हैं। तो हम सिंबल के लिए बना देते हैं N O S and formal name लिखेंगे नंबर्स एंड इसको कंट्रोल प्लस ए सेव करेंगे। तो नेक्स्ट हम स्टॉक आइटम्स को बना लेते हैं, इसको हम ओपन करेंगे एंड फर्स्ट है क्रिएट। तो इसका मतलब है कि हमारे पास कौन कौन सी आइटम्स हैं बेचने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स में कौन कौन सी हैं, फर्नीचर में कौन कौन सी हैं। तो आपको पता है कि हम तो कंप्यूटर्स बेचते हैं, हमने अभी अभी पीछे ग्रुप बनाया है, तो हम डेल कंप्यूटर के नाम से बना लेते हैं कुछ, यानी कि डेल जिसका मॉडल है वन टू थ्री फोर तो इसको हम रखेंगे अंडर कंप्यूटर्स। तो ये जो हमारी क्वांटिटी है, यानी कि ये किसमें होती है, तो हमें पता है कि नंबर्स में होती हैं, जैसे कि एक, पाँच, दस, जितने भी पीसेस होंगे हमारे पास उसको हम सेलेक्ट करेंगे। तो इसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल है, तो ये बात की बात है, अभी सिर्फ हम बनाना सीख रहे हैं तो इसको हम सीख लेते हैं पहले। And control plus A press करेंगे सेव करने के लिए। मगर उसके पहले नीचे दे रखा है ओपनिंग बैलेंस, यानी कि क्वांटिटी, कि हमारे पास पहले से कोई क्वांटिटी पड़ी है, तो अगर हमारे पास कोई क्वांटिटी होगी तो तभी तो हम बेचेंगे ना। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम सौ, जिसका रेट है बीस हज़ार रुपया। तो यहाँ पे आप देखिए बीस लाख का सामान हमारे पास पड़ा हुआ है। ऊपर दे रखे हैं जीएसटी एप्लीकेबल, तो इसको बता ही देता हूँ, चलो मैं बाद में भी सीखोगे या वैसे तो हमें पता ही है कि इसके ऊपर एप्लीकेबल है, तो पहले से एप्लीकेबल है। नेक्स्ट है सेट अल्टर जीएसटी डिटेल, इसको हम करेंगे यस। ये बोल रहा है कि जो आपका टैक्स है वो किस पे लगेगा, वैल्यू के ऊपर लगेगा या आइटम के रेट के ऊपर लगेगा, तो इसको हम ऑन वैल्यू रखते हैं। नेक्स्ट है टैक्सेबिलिटी, जिसको हम रखते हैं टैक्सेबल। तो इलेक्ट्रॉनिक्स की आइटम है तो इसमें कितना टैक्स लगेगा, तो आप 18% कर लीजिए and control plus A press करें सेव करने के लिए। टाइप ऑफ सप्लाई, तो ये गुड्स हैं तो इसको हम सेलेक्ट कर लिया है। नीचे हमने इसकी क्वांटिटी भी डाल दी है, रेट भी डाल दिया है। इसको हम सेव करेंगे कंट्रोल प्लस ए, तो हम बैक जाएंगे गेटवे ऑफ टैली में। तो अभी हमने अपनी इन्वेंट्री की इन्फो में जाकर अपने ग्रुप्स को क्रिएट किया है, आइटम को क्रिएट किया है एंड यूनिट ऑफ मेजर को क्रिएट किया है। तो अब हम एक परचेज करके देखते हैं। तो परचेज रहने दी हमारे पास पड़े हुए हैं, अपने डेल के नाम से कुछ आइटम को क्रिएट कर रहा है कि हमारे पास पड़े हुए हैं, तो हम सेल करके देखते हैं। तो ओपन करें accounting वोचर्स को, तो सेल का वोचर पहले से ही ओपन है। रेफरेंस नंबर हम कोई भी लेंगे क्योंकि डेमो कंपनी है, तो रेफरेंस नंबर डालेंगे हम वन टू थ्री। नेक्स्ट है पार्टी अकाउंट नेम, तो हम किसको सामान बेच रहे हैं, तो हम कोई भी पिक कर लेते हैं, या जैसे कि मिस्टर राज, इनको हमने पिक करा है। तो ये सेल एटीन परसेंट है, जैसे कि हमने पहले बनाया था कि हमारे जो डेल के कंप्यूटर हैं उनके ऊपर एटीन परसेंट टैक्स लगेगा। हमने अभी भी बनाया जीएसटी का रेट सेट करा है एटीन परसेंट का, तो हम सेल एटीन परसेंट कर लेते हैं। नेक्स्ट है नेम ऑफ आइटम, तो आपको पता ही है कि हम डेल कंप्यूटर बेच रहे हैं, तो आपके सामने लिस्ट आ रही है, इसको सेलेक्ट करें। क्वांटिटी, तो हम मान लीजिए दस पीस बेच रहे हैं, इसका रेट है तीस हज़ार रुपये का। तो सामने देखिए इसका जो अमाउंट है वो खुद ब खुद कैलकुलेट हो जाएगा। नेक्स्ट हम इसके ऊपर टैक्स लगाएंगे, यानी कि nine percent C G S T and nine percent S G S T. तो चलिए लगा देते हैं। तो यहाँ पे हम लगाएंगे output G S T nine percent. तो चलिए लगा देते हैं output G S T nine percent. तो यहाँ पे साइड पे लिस्ट आ रही है, उसमें से output C G S T nine percent select करें, तो इसका अमाउंट जो है वो खुद ब खुद कैलकुलेट होकर आ जाएगा।
नेक्स्ट है आउटपुट एस जी एस टी, इसको सिलेक्ट करेंगे एंड नीचे नरेशन जरूर टाइप करेंगे and control plus A press करेंगे सेव करने के लिए। तो देखिए मैं आपको पेज अप करके बता देता हूँ कि किस प्रकार हम इन्वेंट्री को कंट्रोल करते हैं या उसको रिकॉर्ड करते हैं Tally ERP9 में। तो यहाँ पे देखिए पार्टी का नाम अलग आता है, सेल का ledger अलग सेलेक्ट होता है, नेम ऑफ आइटम अलग शो होता है, कितनी क्वांटिटी बेची है, कितने पीसेस बेचे हैं, एक पीस का रेट कितना था, तो सब इसमें रिकॉर्ड होता है। तो मेरे को लगता है कि कुछ को समझ नहीं आया होगा तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में इतना कुछ बताना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी आप इन्वेंट्री करें तो सबसे पहले इन्वेंट्री इन्फो में जाके अपने stock groups, stock items and unit of measure जरूर बना लें। तो मान लीजिए हमारे पास अब फूड भी होता तो स्टॉक ग्रुप्स में जाकर मैं क्रिएट करता फूड, इसको मैं रखता अंडर प्राइमरी ग्रुप। तो कंट्रोल प्लस ए सेव कर लेंगे हम, बैक जाएंगे गेटवे ऑफ Tally में, जिसमें हम फिर से इन्वेंट्री या स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे। यहाँ पे है क्रिएट। तो मान लीजिए फूड की जगह में मेरे पास कुछ भी होता, उसका नाम मैं यहाँ पे लिखूंगा, यानी कि उसको मैं सेलेक्ट करूंगा, बर्गर वगैरह लगा लो, कुछ भी लगा लो मतलब, तो उसको मैं रखूंगा अंडर फूड। तो ये भी मेरे नंबर्स में ही जाते हैं, यानी कि एक बर्गर, दो, तीन, चार, पाँच, जितने मर्जी हो सकते हैं। तो इसको मैं नंबर सेलेक्ट करूंगा यहाँ से। तो खाने की चीज़ है, इसके ऊपर कितना का टैक्स लग जाएगा जो भी है, कि आपको सेलेक्ट करना हो तो आप कर सकते हो। तो मैं बैक चला जाता हूँ फिर से। तो इस प्रकार आप अपनी इन्वेंट्री को सिलेक्ट करें। तो मैं फिर से दोहरा देता हूँ इसका क्या प्रोसेस है। तो फर्स्ट ओपन करें फीचर्स, नेक्स्ट है accounting फीचर में जाके आपको फर्स्ट को नो करना है, मेंटेन अकाउंट ओनली को करेंगे नो, एंड बैक जाएंगे गेट ऑफ Tally में। उसके बाद आपको इन्वेंट्री इन्फो में जाके stock groups, stock items and unit of measure बनाने हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी कंपनी को पिक करेंगे और कुछ स्टॉक ग्रुप्स, कुछ स्टॉक आइटम्स को बना के उनके बेस पर कुछ ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.